जय Hind, welcome to Lion Technical Hub. Lion Technical Hub में आपका स्वागत है। I am Lion sir, having 30 years of experience in industry, and today I am going to tell you about four point starter. तो हेलो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे और आप लोगों की तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। तो जैसा कि आज का टॉपिक है Four-Point Starter, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और डीसी मोटर्स स्पेशली जो है कंपाउंड मोटर्स के लिए आपने देखा होगा कि हम इसको यूज़ करते हैं क्योंकि इसमें फोर पॉइंट्स है, यानी कि ए बी सी डी जो आप देख रहे हैं, और इसमें प्रोविज़न होता है कि आपके series फील्ड को सप्लाई मिल सके और आपका shunt फील्ड को भी सप्लाई मिले। और यहाँ पर जो नो वोल्ट कॉयल है आपका, जो ई से इंडिकेट कर रहे हैं, ये भी आपके रेजिस्टेंस के थ्रू यहाँ पर कनेक्टेड होता है, राइट। ये आपका स्प्रिंग लोडेड आर्म्स है, यहाँ पर एक आर्क है, और जैसा कि आप Three Point Starter में देखे थे कि यहाँ पर जैसे हम फर्स्ट पॉइंट पे लाते थे तो यहाँ से डायरेक्ट जो है सप्लाई हमें फील्ड को मिलती थी। अभी क्या है, वहाँ से न दे करके यहाँ पर जैसे हम इसको लाते हैं, और आपने एक चीज़ और देखा होगा उसमें कि जैसे जैसे ग्रेजुअली हम आर्म को वापस जो है आगे की तरफ ले जाते थे, यानी कि रेजिस्टेंस को हम बाईपास करते थे, तो हमारा जो है इनिशियली फील्ड को जो मैक्सिमम सप्लाई मिलती थी, और उसके बाद एक एक स्टेप जो है हम जब ऊपर ले जाते थे ग्रेजुअली, तो देख रहे थे कि इसके रेजिस्टेंस जो है सर्किट में आता था और हमारे फील्ड भी कम होने लगती थी, shunt field, right. Three Point Starter की बात कर रहा हूँ मैं। तो आप लोग जस्ट फ्लैशबैक में जाइए या मेरा पीछे इस पर वीडियो मैंने बनाया हुआ है, आप उसको देख सकते हैं। तो उसमें क्या था कि आपका जो है shunt फील्ड का जो है स्ट्रेंथ जो वीक होने से आपकी motor स्पीड में आ रही थी, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। यहाँ पर आपको जो है सेपरेट रियोस्टेट दिया हुआ है, और जैसे आपको सप्लाई यहाँ मिलती है थ्रू दिस आर्क, आप देख रहे हैं इसको जो है आ, आ, जो है यहाँ से डायरेक्ट सप्लाई आ जाती है, और हम इसको जो है अलग से सेपरेटली कंट्रोल करते हैं, न कि यहाँ से जो है हम जब इसको ग्रेजुअली टेन स्टेप में लाते हैं और motor जो ऑन पोजीशन में आती है और होल्डिंग कॉयल जो है यहाँ पर है इसको होल्ड कर लेता है। इसको जो है हम no volt coil release coil भी बोलते हैं और या लो वोल्ट रिलीज कॉयल के नाम से भी जानते हैं। यानी कि कभी-कभी वोल्टेज लो हो जाती है, उस कंडीशन में भी हमारा motor न चले क्योंकि उसमें हाई करंट ड्रॉ करेगा, तो उसके लिए सेफ्टी दिया हुआ है कि ये जो है होल्डिंग कॉयल इसको रिलीज कर देगी और स्प्रिंग लोडेड होने की वजह से आपका ये जो आर्म है ये जीरो पोजीशन में आ जाएगी और आपका motor जो है सेफली ऑफ हो जाएगा, राइट। तो इसमें जो फोर पॉइंट देने से सहूलियतें हो गई है कि आप shunt फील्ड को के लिए भी यहाँ पर प्रोविज़न है और आपका series फील्ड के लिए भी प्रोविज़न है, राइट। और क्योंकि आप सबको मालूम है कि स्टार्टर हम यूज़ करते हैं starting current को कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि starting current जो है काफ़ी हाई होता है। और हाई क्यों होता है? क्योंकि आपका armature जो है कि स्टैंडिंग कंडीशन में होता है और बैक ईएमएफ जो है कि उस समय ज़ीरो होता है, तो जो अपोजिशन है वोल्टेज का वो बहुत मिनिमम होता है। तो उस समय क्या है कि हमारा armature जो है हाई करंट ड्रॉ करेगा और उसकी जो winding जल सकती है, और जैसे जैसे हैवी मोटर्स होंगी तो डेफिनेटली वो जल जाएंगी क्योंकि उसमें बहुत हाई करंट फ्लो होगा।
और जितनी जितनी बड़ी मोटरें होती जाती हैं armature का जो resistance है वो बिल्कुल कम हो जाता है। इवन आप देखेंगे कि पॉइंट ज़ीरो टू ओम या पॉइंट फाइव ओम से भी नीचे रहता है, तो आप देखेंगे कि उसमें बहुत high current flow होने से ये जल जाएगी। इसलिए आपको वहाँ पर ये motor जो है यूज़ करना, ये सॉरी ये जो आपको direct online starter है, यानी कि फेस प्लेट स्टार्टर के नाम से भी जानते हैं, यानी कि four point starter specially for compound motors आपको यूज़ करना पड़ेगा। तो ये starting resistance को जो है सर्किट में लाता है आपके armature के, और आप देख सकते हैं उसमें क्या होगा कि अगर हम current की बात करें तो आपका हो जाएगा जो टोटल वोल्टेज है V will divided by armature resistance जो है आर ए प्लस आपका जो series में resistance आ गया, यानी कि starting के समय, तो आर एस ये दोनों जुड़ जाएंगे, यानी कि resistance आपका काफ़ी ज़्यादा होगा, तो starting resistance आपका जो है ये कम हो जाएगा। आई है यहाँ पर starting resistance, right, starting resistance, starting current sorry, तो starting current आपका है आई है, यानी इसको I S के नाम से भी आप जा, जान सकते हैं इसको। तो I S will be equal to V upon R A plus R S, right. तो अभी आपको मैं दोबारा बता देता हूँ कि जैसे आप स्विच को ऑन करेंगे supply आपकी यहाँ अवेलेबल हो जाएगी, बट कोई एक्शन नहीं होगा क्योंकि अभी तक आपको जो है आपने आर्म को नहीं घुमाया है, यानी आर्म हमारा जीरो position में है, तो supply यहाँ पर वेट करेगी इस आर्म में, और आपका रिटर्न जो है आपका यहाँ से निगेटिव जो लाइन है ये आपका shunt field होते हुए और यहाँ आग पर जो है वेट करेगी, और ऐसे ही आपका resistance के थ्रू होते हुए यहाँ वन position तक रहेगी एंड वेरियस स्टेप पे भी अवेलेबल होगी, राइट। तो जैसे हम इसको आर्म को रेगुलेट करके फर्स्ट स्टेप पे लाएंगे तो हम देखेंगे कि जो है ये बना हुआ जो आर्क है ये मेटल का है और ये कंडक्टर है, तो इससे जो है supply हमें जो है इसको कॉयल को भी मिल जाएगी, कॉयल हमारा energize हो जाएगा, होल्डिंग कॉयल, और दूसरी supply जो आपके यहाँ पर shunt field है इसको भी मिल जाएगी, राइट। और resistance के थ्रू होते हुए आप देखेंगे कि जो armature है, अगर हम यहाँ पर series motor है, यहाँ पर हम देख सकते हैं series motor में क्या है, ये जो फील्ड है series field जो है ऑलरेडी series में होती है, और जो current आपके armature में फ्लो होता है सेम current आपके series field में भी होती है, राइट। तो यहाँ पर shunt field भी है, series field भी है, यानी ये कंपाउंड motor है, यानी कि shunt और series दोनों यहाँ पर यूज हुए हैं, कंपाउंड motor है। और आप लोगों को जो है कंपाउंड motor की कैरेक्टरिस्टिक्स वगैरह भी हमारे वीडियो में आप देख सकते हैं, डिटेल्स में मैंने समझाया हुआ है। तो अभी यहाँ पर आप देखिए, जैसे आप ग्रेजुअली एक एक करके आप resistance को बाईपास करेंगे तो आप देखेंगे कि armature का resistance कम होने लगता है, और जैसे जैसे armature का resistance कम होगा यानी armature को फुल वोल्टेज मिलेगी, टेन position पे आपका टोटल resistance bypass हो जाएगा, यानी कि आपकी motor जो है फुल मैक्सिमम कैपेसिटी से यानी कि चलेगी, पूरा वोल्टेज इसको मिलेगा, और उस समय जो है ये काफ़ी आरपीएम पकड़ चुकी होगी।
और आपका जो है स्टार्टिंग जो कंडीशन ये था स्टार्टर का, ये यहाँ पर आपका रोल ख़त्म हो जाता है। अब जो है आपकी सप्लाई किसी भी कारणवश से, यानी कि अगर आपकी चली जाती है तो ये जो होल्डिंग कॉयल था ये इसको जो है रिलीज कर देगा आर्म को। स्प्रिंग लोडेड होने की वजह से ये जो है वापस जीरो पोजीशन में आ जाएगा और दोबारा सप्लाई आ जाती है तो भी ये आपका मोटर ऑन नहीं होगा। ये इसके लिए सेफ्टी है, राइट। इसलिए ये जो है यहाँ पर स्प्रिंग लगाया गया है। और बाकी और वेरियस सेफ्टीज़ हैं जो आप बाहर से दे सकते हैं, तो वो जस्ट मैंने आपको सिर्फ डायग्राम बनाया है और ये आपको Four Point Starter के बारे में मैंने समझा दिया है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समझ में आया होगा। और यदि हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जो है अवश्य प्रेस कर लें, ताकि जब भी मैं इस तरह के जो है इन्फॉर्मेटिव वीडियोस और एजुकेटिव वीडियो बनाऊं तो आपको जो है इसका फ़ायदा इमीडिएट मिल सके। तो मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद।